नमस्कार, आपका करिश्मा रेसिपी में सुवागत है आपका आज, आज में बनाने जा रही हूँ कोबी मंचूरिय, तो इसकी इंग्रिडियन से आज बताती हूं है, मैंने एक बड़ा सा शिम्ला में शमेलिया हो बारिक कटा हुआ, एक मैंने हरी प्यास ली हुई है, बारिक तो जब हम बैटर में मिंस करेंगे तो इसका स्वार थोड़ा अच्छा और कुरकुरा एगा, तो मैंने बैटर के लिए लिया है चावल का अटा, चावल का अटे से मैंने इसलिए लिया है कि आप मैदा भी लगा सकते हैं और उसके साथ कॉन फ्लावर भी डाल सकते हैं, ले उसमें हम एड करेंगे अद्रग, लसुन का पेस्ट, सेजवान सॉस और कुछ मिर्च मसाले हमने अलग से लियो है, जब मैं मिक्स करूंगी तो मैं आपको बता दूगी और काली मिर्च, तो चले अब हम बनाते हैं बैटर, तो बैटर किस तरह से बनाया जाए वह मैं बताती तलकी बहार आएगा, मैंने तेल लग दिया हुआ है और तेल गरम हो रहा है, तब तक मैं यह बैटर बना लेती हूँ, अब हम इसमें स्वाधनुसार नमक डालेंगे, मैं ज्यादा नहीं, सिक 2 टेबल स्पून डाल रही हूँ, और काली मिर्च, 1 टेबल स्पून, अब हम इ कि आप मैदा और कॉन फ्लावर भी आड़ कर सकते हैं, आपके लिए उसमें आपको चावल क आटे की जरूर नहीं है, और उसकी कंसिंसेंसी आप सेली ही रखे, तो बैटर आपका थोड़ा मोटा होना चाहिए, जिसके आपके फूल गोमी में अच्छे से मिल जाए, देखे कि अंदर गुटलिया बिलकुल ना रहे, यह देखे कितना सॉफ्ट टेक्चर हमारा बन के रेडी है, इस तेज साइड में गरम हो चुका है हमारा, अब इस में इक ही पारिट में सारे फ्लोरिज टाल दूगी, यह देखे, अगर चाहे तो आप हाथ से भी डाल से डाल सकते हैं, बना के या फिर आ ऐसे चमत से उठा के भी रख सकते हैं, यह देखे, हमें यह चाहिए, और मैंने पहले से लिए फ्लोरिज काटके गरम पानी में पांच मिनिट सिर्फ उबाल के रखे थे, थोड़ा सा नमक डाल गे, अगर उसके अंदर कोई कीटानों है, जिवा जैसे कि हम कभी सोस्ते के गर पे आने के बाद हम कैसे जदी-जदी कुछ भूख लेगे, तो कैसे हम जदी-जदी कुछ बनाएं, इजी सा कुछ तो यह पूरी रेसेपी से दस में तयार हो जाती है, यह देखे, आपने यह बिल्कुल नहीं चिपके, इसे आप पलट भी सकत तो बड़े आसानी से, और नहीं यह जले है, अपना टाइम लीजे आराम से बनाएं और यह रेसेपी ज़रूर एंट्रोई कीजेगा, यह बहुत बहुत ही एजी रेसेपी है, कमी कभी बच्चे खाते नहीं हैं, क्यूंकि यह फूल को भी है, उन्हें पसंद नहीं होती है, कभी कभी, तो आप जैसे बनाना चाहें, और उन्हें यह स्वार, क्यूंकि क्याचप बच्चों का हमेशा फैडरिट रहा है, और हमेशा रहेगा, तो आप जब क्याचप एड़ करते हो, तो आप उसमें सिजवान सोस ना दाले बच्चों के लिए, क्यूंकि काफे तीखा ह हो जाता है, हो आप इसे भी चिकन बिंग है कह सकते हैं, अकर बच्चेणों क चिकन की डिमांड करते हैं, अगर आप नहीं खाते है तो आप इस तरह से बता सकते है, कि यह वेच चिकन है, यह बहुत सिंपल रसेपी है, बहुत ही सिंपल। यह देखिये, यह अच्छे से फ्राइड हो रहा है भी, इसे हम और फ्राइड होने देंगे, फिर उसे हम एक बॉल में निताल लेंगे, मेकेप करते ही सारे ही तल दूंदी, आप इस फ्लोरेट्स को मंचुरिन फ्राइड ड्राइड में भी यूज कर सकते हैं, जैसे हका अब फ्राइड कर लिए अच्छे से, अब फ्राइड करने के बार अब मैं इसे वेडी करूंगी, यह मैंने एक कप शिम्रा मिर्च ली हुई है, उसे हम में दो चम्मज तेल मेरा गरम हो गया है, इसमें अब में राणी जी शिम्रा मिर्च हमें ऑलियन थोडी सी राणी यह मैंने एक बड़ा चम्मज गाली दिया हुआ है, ड्राइ गाली, एक बड़ा चम्मज अध्रक और हाफ टेबल स्पून मैंने रसुम का पेस्ट इसमें में डालूँगी, दो बड़े चम्मज सेजवान सॉस, दो बाई कटी हुई हरी में अब फ्लेम यो मीडियम ही रखें और इसे सौटे करते रहें इसमें मैंने प्याज नहीं डाली है, क्योंकि अगर प्याज में डाली है तो यह थोड़ा सा तीखा और हो जाएगा तो मैंने प्याज एवोई की है, अगर आपको प्याज चाहिए तो आप लाल प्याज डाल सकते हैं और या सफेट प्याज डाल सकते हो और इसमें मैंने एक टेबल स्पून गरम मसाला, एक टेबल स्पून हल्दी, एक टेबल स्पून धन्या पाउडर और दो टेबल स्पून लाल मिर्श्ली होई है यह अच्छे से सौटे कर लीजे, कलर एक तम बढ़िया आ रहे है अब इसमें हम, spicy ketchup डालेगे अगर आप बच्चों के लिए जीश बिना रहे है तो spicy ketchup बिल्कुल न डालेगा अगर उन्हें spicy ketchup पसन देट आप सकते हैं यह मैंने टोमेटो केशप लिया हुआ है सिर्ण मैंने एक मीडियम साइज का बॉल इसे लिया है क्योंकि उसका जो कलर और जो स्वार दाता है यह मेन है इसमें दाजी के लिए अब सोय सॉस डालेंगे हरा धन्या और जैसे मैंने कहा था यह हली प्याज हम आखिर में थोड़ी बचा के रखेंगे डेकोरेशन के लिए हम अब एक टेबल स्पून काली मेंच डालेंगे और यह हमारी वन टेबल स्पून है लेखिन हम इसमें से हाप टेबल स्पून नमक दालेंगे यह अच्छे से मिक्स कर लीजिए यह देखिए वाके में कासे बढ़िया कलर लाना है यह अच्छे से आप अच्छे से सौटे कीजिए इसे जादा देर तक ना पकाए यह हमारी फ्लॉरेट्स अलड़ी गरं गरं है तो हम इसे डालेंगे और तब उत मसाले लग जाएंगे उसके बाद हम करीबन पांच हुनेता गरेने देंगे अब इसमें सारे फ्लॉरेट्स डालेंगे देखिए अगर गरं है तो आप इसे चमत से ही डाले ताकि आपका हाथ ना जले यह फ्लॉरेट्स देखिए यह आप करीब इन पांच सु ग्राम तक ही फूल को भी है यह आरान से आपके पांच से छे लोगों के मेंबर में आ सकती है यह देखिए अगर बच्चे लोगों को ज्यादा कैचप पसंद कर सकते है तो आप इसमें कैचप एड़ कर सकते है यह देखिए सो अब हम को भी मंचुलिये हम अब डेकोरेशन करेंगे अब हम इसे गानिश करेंगे हरे धनिये से अगर आप हरा धनिया न डालना चाहे तो न डालें सिर्फ आप हरी प्याच का गानिश कर सकते हैं मुझे हरा धनिया पसंद है इसलिए मैं हरे धनिया का गानिश करेंगी देखिये आपका वेज मंचुलियन रेडी है आप इसे खाईए एंजोई कीजे अगर आपको यह रेसेपी पसंद आई है तो आप लाइफ कीजे सिस्क्राइब कीजे और कॉमेंच करना न बोले और शेयर करना भी धनियवाद